बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत राजनीतिक पारी की शुरुआत करने जा रही हैं। वो हिमाचल प्रदेश की मंडी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगी। रविवार को बीजेपी की लिस्ट में उनका नाम शामिल था। हालांकि इस बीच कंगना रनौत अपने पुराने ट्वीट की वजह से घिरती हुई नजर आ रही हैं। तो आइए बताते हैं आपको कि पूरा मामला आखिर क्या है और इस पोस्ट में ऐसा क्या था जिसकी वजह से एक और निशाने पर कंगना रनौत को लिया जा रहा है, तो दूसरी तरफ कुछ लोग उनका समर्थन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल कंगना ने 17 मार्च 2021 को एक ट्वीट का रिप्लाई किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था, 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान मुझे ग्वालियर का ऑप्शन दिया गया था। उन्होंने इसमें आगे लिखा, हिमाचल प्रदेश की आबादी मुश्किल से 60 से 70 लाख है। यहाँ कोई गरीबी अपराध नहीं है। अगर मैं राजनीति में आती हूँ तो मुझे जटिलताओं वाला राज्य चाहिए जिस पर मैं काम कर सकूँ और उस क्षेत्र में भी क्वीन बन सकूँ। आप जैसे छोटे लोग बड़ी बातों को नहीं समझेंगे। हालांकि अब कंगना को मंडी लोकसभा सीट से टिकट मिलने के बाद लोग उन्हें निशाने पर ले रहे हैं। पुराने पोस्ट को शेयर करते हुए एक यूजर ने कंगना की उम्मीदवारी पर कहा, पाखंड की भी सीमा होती है। वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा, अभिनेता और राजनेता हमेशा सार्वजनिक रूप से जो कहते हैं उसके ठीक विपरीत करते हैं। हालांकि कुछ लोग उनके समर्थन में भी पोस्ट कर रहे हैं। एक यूजर ने कहा, किसी से इतनी नफरत क्यों है? राजनीति करना उनकी पसंद है और इस पसंद का सम्मान होना चाहिए। हालांकि कंगना कई बार राजनीति के सवाल पर किनारा करती नजर आई। उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि मेरी राजनीति में प्रवेश करने की कोई योजना नहीं, मैं अपनी आने वाली फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त हूँ। लेकिन कई सारे कयासों के बाद आखिरकार कंगना रनावत ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है और हिमाचल प्रदेश से लोकसभा चुनाव के लिए ताल भी ठोक रही हैं। तो आप इस पर क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही तमाम वीडियोस के लिए, तमाम लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।